तो यह मेरा लैप्टॉप और इसका करेंगे आज रिविव्यू और बोलना पड़ता है न वीडियो में तो यह है मेरा भाई का लैप्टॉप और इसे मैं पिछले एक महीने से यूज कर रहा हूं और ऐसे पुरा मतलब में डिटेल में रिव्यू देने के लिए त्यार हूं त तो मैंने सुझा बना देते हैं काफी टाइम हो गया है तो आज किस वीडियो के अंदर से रिव्यू करेंगे इसका पूरे डिटेल में और ऐसे नस नस से वाकिव हो चुका हूं मैंने पूरा एक महीने फुल तब्यस से यूज किया गेम्स वगेरा सही खेली है सॉफ्वेर स आपको स्पैइडफिकेशन बताना चाहता हूं कि आपको यहां पर इसके अंदर लैप्टॉप के अंदर क्या क्या देखने के लिए तो इसके मर जो कोरी 2 का सैवन जेनरेशन प्रोसेडरा जो कि का अच्छा प्रोसेडर है इसके अदर आप गेरा तगाएब तक दिखा दू दोजार पर महांगा आता है कि आपको ओरिजिनल विंडो मिलती है तो इसके डिस्प्ले की बात करें तो यहां पर इसकी डिस्प्ले दी गए हो काफी ज्यादा अच्छी डिस्प्ले तक की वीडियो आप देख पाओगे यूट्यूब पर ठीक है और मैं आपको बता दो जैसे वीव एंगल्स के तो कुछ-कुछ लैप्टोप के अंदर होता है कि अगर साइड से देखते हैं तो क्या होता है कि ब्लैक ब्लैक दिखने लगता है और बट इसके अंदर ऐसा कुछ सेमसंग की DDR4 और साइगेंड लोड जो इसका खाली पड़ा है तो साइगेंड लोड में अगर आपको इन फ्यूचर लगता है कि कम रहे हम है तो आप बढ़वा सकते हैं कि चार्ज भी कि राम और डलवा सकते हैं तो वह बात करें तो इसके अंदर आपसानी से खिल पाओग एक एमुलेटर के थुरू खेली ती जो की ब्लू स्टैप टाइप का होता है तो एक एक एमुलेटर है उसके थुरू मैंने फ्री फायर जो की पब जी का लाइड वर्जन बोल सकते आप उसे और एक खेली ती मैंने प्रिंस ओपर से अधा फोगड़न सेंस ओफ ताइम तो यह वाली दो गेम्स खेली ती तो फ्रीक्ट पर सेंब यहां पर फ्लिप सकते हैं चल रही अभी तो पाइज साही चल रही थी तहले तो बीस प्रिंस ओपर से में इसे खेल रहा हूं और काफिद अच्छे मतलब मेरे को बिल्कुल भी कहीं पर भी लाग वगरा देखने के न लाइट वर्जन है और यह थोड़ी बहुत लैक करी मैं खेल रहा था तो काफी अधर लैग वगेर देखने के लिए इसका रीजन यह वैसे खेल पाऊगे आप मैंने बारा तेरा किल कर देदे कोई दिक्कत नहीं में बट थोड़ी बहुत लैक करती है वह बात अलगे उसका र इसलिए आपको अगर कम लगता है फ्यूचर में तो आप आर जी भी बड़ा सकते रहें ठीक है तो अगर आप चार्ड जीवी की रहा डलवा लेते हो तो यह जो थर्ड पाटी है पहने की एमुलेटर है वह बिल्कुल भी लैग नहीं करेगा आपके मदलब लैप्टोप के Bangladesh की बात करें तो भंई ठीक था क्याव रैतना क्यामरा नीं कुई क्योंकि जैसे की आपके पता है लेप्टोप क्यामरे होतए है वह ओपके होते हैं और डिटेल्स वाली फोटो नहीं है बट ओवरोल मैं आपको वह लो तो ठीक ठाक है और वीडियो को लिंग तो आप करी पाओगे स्काइब वगरा पे और उपर जो लाइट जलती है ना एलेडी लाइट है वह काफी अच्छी लगती है देखने में तो भाई अब इसके लैप्ट सुझ जलती है झाली है टीक है झाली झाली में टृटी को लाइट पी जक्रवा लाइट है पालाइट अच्छी लाइट बवाल पीजिवारों ग्ली कांग है एल्सेते है टॉ जतावपे छूश कि इस laptop के ports वगेर की बात करें तो यहां पर आपको left side में एक micro sb port मिलता है और SD card का slot मिलता है right side की बात करें तो है पर आपको 2 micro sb port मिलता है HDMI port मिलता है एक LAN का port मिलता है और चार्जिंग slot मिलता है और साधी में आपको एक हैड़फोन जैक मिलते हैं तो कुछ इस तरीके के दोनों सेड में आपको पोर्ट मिल जाते हैं भाई मेर को ने इस लैप्टॉप की एक बहुत और अच्छी चीज लगी है इसकी जो बोडी दी गई है तो इससे आप क्या कर सकते कि आपके जैसे नखून वगिरा बड़े हो त मतलब ऐसे अपने नखूनों को घिस सकते हो तो आपके ऐसे 15 रुपे के मतलब नेल कटर के पैसे बच जाएंगे मजाग कर रहता है और मैं सिर्फ ऐसे बता रहा था कि इसकी जो बोडी दी गई हो टेक्स्चर बोडी है प्लास्चिक की तो इससे काफी प्रीमियम लगता है में आप देखने में तो इस वाले लेफ लेफ टॉफ लेफ टॉफ कर सकते हैं लिंक आप को डिसक्रेश में मिल लएगी वहां से आप चांग कर लेना और आकर प्रिविव पसंद आया तो प्लीज य्यादा पसंद आ गया तो सब्स्क्राइब कर लोग है चैनल को और बैल आ एक नर्ड उपिक के साथ